हेलो गाइस, आप सभी स्टूडेंट का स्वागत है। bihar polytechnic 2024 का एग्जाम जो है 22 और 23 तारीख को संपन्न हो चुका है। अब बच्चों को इंतजार है कि सर रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि इस बीच हम वीडियो उतना बना भी नहीं रहे थे, तो बच्चे सर बट वीडियो नहीं बता रहे हैं, लग रहा है कि बिहार को भूल गए हैं क्या, तो ऐसा है क्या? अब बताओ, एक ही न्यूज को मैं 10 बार भी नहीं बता सकता, क्योंकि ऑलरेडी जो मैंने बताया है वो न्यूज एकदम एक्यूरेट है। bihar polytechnic का रिजल्ट जो है 20 दिन बाद ही लमसम आता है। बात करें कि हाँ, आपका जो पेपर ऑफलाइन हुआ था तो ऑफलाइन पेपर OMR sheet पे जो आपने आंसर शीट किया है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के तरीके से चेक होता है, OMR scanner के द्वारा रिजल्ट चेक होता है। तो रिजल्ट चेक करने में कह लीजिए लगभग एक हफ्ते 10 दिन का समय होता है, फिर भी 10 दिन एक्स्ट्रा रखा जाता है ओवरऑल रिजल्ट को फीड करने पे। जैसे कंप्यूटर ने चेक करके बताया इस बच्चे का 50 सवाल सही है और 30 सवाल गलत है, इतना नहीं किया है, तो आपका रिजल्ट जो है मैनुअली वेबसाइट पे अब किया जाता है पब्लिश कि इस बच्चे का इतना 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 हो रहा है। कंप्यूटर तो बड़ी तेजी में चेक करेगा, खर्र से चेक करते जाएगा, उसको कितना बस मशीन में डाले चेक करके कर दिया। तो रिजल्ट चेक करने में देरी नहीं होती है, डाटा को फीड करना पड़ता है, उसमें देरी होती है, और इस ओवरऑल प्रक्रिया में लमसम 20 दिन का समय लगता है। आइए इसको वेबसाइट से समझते हैं। आपको गूगल क्रोम में खोल लेना है और गूगल क्रोम में racevacademy.in पे आ जाना है। हालांकि यूपी, बिहार, झारखंड सबका चलता है, आपको बिहार वाले पोस्ट में आना है और यहीं से सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएंगी। बिहार वाले पोस्ट में आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे है ना कि बिहार वाले पोस्ट में ऑनलाइन जहां से आपने, यहीं से आपने फॉर्म भरा था पूरे बिहार के लिए कह लीजिए, या तो BCEC official website है, या तो दूसरा और लास्ट कह लीजिए racevacademy.in, जो पूरा चीज बताता है कि कैसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एग्जाम पैटर्न क्या है, एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है, एडमिट कार्ड का क्या है, रिजल्ट एंड काउंसलिंग का क्या है, हर एक चीज इस पे है यार। मतलब कि आप जितना सोच सकते हो उससे ज्यादा है। अगर इस पे ध्यान से देखा जाए है ना, देखो है ना, एक वीडियो मैंने बताया था, इसमें सारी चीजें अभी आपको देख के समझ में आ जाएगा। तो बिहार के लिए है, मैं इसे मैनुअली भी आपको बता दूं, bihar polytechnic का इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से चेक कीजिएगा। देखिए 22 तारीख को एग्जाम था, 20 दिन जोड़ लो, 22 से 10 दिन यानी दो तारीख, और फिर 2 से 10 दिन और जोड़ दो 12 तारीख। तो हमने आपको एक पिछले वीडियो में ही बता दिया था, और सबसे पहले और सबसे फास्ट की जो है एग्जाम जो है रिजल्ट इसका ये आ रहा है आपका लमसम 20 जुलाई।
ये 20 जुलाई से पहले ही हो जाएगा, लेकिन मैंने 20 जुलाई रखा है क्योंकि 2-4 दिन आगे पीछे चीजें होती रहती हैं। अच्छा, इससे पहले आपका आएगा आंसर की। क्या आएगा? आंसर की। आंसर की अभी आया नहीं है, आज है 1 जुलाई, तो आंसर की आना होगा, तो ये आपका लगभग लगभग 8 जुलाई के आसपास यानी अगले वीक में देखने को मिलेगा। एक चीज का और ध्यान रखने, आंसर की से आपको अंदाजा लगेगा कि मेरा 90 में कितने सवाल सही है। हो सकता है आपका 90 में, है ना, 90 में 50 सवाल सही हो, 40 हो, तो यहीं से कट ऑफ भी निकलेगा, है ना। और एवरेज मैंने बच्चों का बताया था, तो सभी बच्चे जो हैं 40 से 50% बच्चे इसी में नंबर लाए हुए हैं। तो अगर आपका 40 सवाल भी सही है तो आपको सरकारी कॉलेज है। मिनिमम मैं बात करूं, आप अपना रैंक कार्ड जब मिलाएंगे आंसर की, 200 मार्क अगर आपका आ रहा है तो आपको सरकारी कॉलेज के बॉर्डर पे हो। जैसे 150 आ गया, 180 आ गया तो भयंकर रिस्क पे हो। 200 के ऊपर एक नंबर भी चला गया तो आप कंफर्म हो कि आपको कॉलेज मिल रहा है। 230, 240, 250, 300 प्लस इससे होते जा रहा है तब तो आपको एकदम आराम से रहना है। लेकिन 200 ये बॉर्डर है, इसके नीचे गए तो फिर वेट करना पड़ेगा कि मिलेगा नहीं मिलेगा, इसके ऊपर है तो मिलेगा, फिर ये डिसाइड होगा कि कौन सा ले। समझ में आ गया? ओके, तो रिजल्ट जो है, है ना, 5 दिन कह लीजिए आगे पीछे हो सकता है, तो 15 से 20 के बीच में आप एक्सपेक्टेड कर सकते हैं अपने रिजल्ट को और आंसर की को। एक चीज का ध्यान रहे, आपके रिजल्ट में यूपी के तरह रिजल्ट नहीं होता है। यूपी के बच्चों में दिखाता है कि किनका कितना नंबर है, कितना कितना रैंक है, बट बिहार के रिजल्ट में नंबर नहीं बताया जाता है। और ये बिहार बोर्ड की कह लीजिए अपनी ही कमियां हैं। एक तो ये क्वेश्चन नहीं दिखाते हैं, क्वेश्चन देते ही नहीं है बच्चों को। अब बच्चा अगले साल अगर इनका कोई छोटा भाई बहन पढ़े तो ये खुद ही नहीं बता पाएगा बच्चा कि भाई ये पढ़ लो, यही है। पेपर हुआ, पेपर ले जाके पूजा करेंगे, पता नहीं क्या करते हैं, हर साल इतने पेपर का जलाते होंगे, क्या करेंगे पेपर लेके। वो बच्चे के पास रहेगा तो बच्चे 10 अपने कह लीजिए अगल बगल जो जान पहचान के उनका हेल्प करेगा। टीचर के पास रहेगा, टीचर एक्यूरेट एकदम आपको चीजें नॉलेज देगा, अगले वाले बैचेस के लिए उससे हेल्प मिलता है, जितना फॉर्म भरा उनको हेल्प मिलता है। तो ये सब बहुत बड़ी कमियां हैं बिहार बोर्ड को। तो मेरा हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर बिहार बोर्ड के कोई भी अधिकारी वीडियो को देख रहे हैं तो आप तो दो चीजें कीजिए सर। पहला, क्वेश्चन पेपर देने की सुविधा हो जानी चाहिए, और दूसरा मार्क्स शो कराया जाए कि बच्चे को कम से कम पता चले कि उसका नंबर कितना है। ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है और ये ट्रांसपेरेंसी के खिलाफ है। बच्चे को मालूम ही नहीं है, रैंक मिल गया, मेरा 18,000 रैंक है, मेरा 22,000 है, मेरा 25,000 है, मेरा 2,000 रैंक है, ऐसे ऐसे।
तो ये बहुत ही अच्छा व्यवस्था नहीं है। उत्तर प्रदेश में यही देखा जाए तो यहाँ पे पूरा क्वेश्चन दे दिया जाता है बच्चों को सीबीटी वाला, उसके साथ ही आंसर की मिल जाता है, उसके साथ ही साथ पूरा मार्क्स दिखाया जाता है, कितने मार्क्स है, कितना नॉर्मलाइज करने के बाद हो रहा है, उसके बाद कितना आपका रैंक बन रहा है, सब कुछ दिखाया जाता है। तो ये अच्छी व्यवस्था है। और आप लोग को कहूंगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ग्रुप में जुड़े रहें RACEVA ACADEMY के व्हाट्सएप में और racevacademy.in पे जुड़े रहें। देखो नया बैच जो है शुरू कर दिया गया है, जो बच्चे नेक्स्ट ईयर के लिए पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं यहाँ से कर सकते हैं। ये नंबर मैं दे दे रहा हूँ। एक चीज और ध्यान रखना, सुनो, ये तो नए बैच वाले बच्चों के लिए है, बहुत कम फीस में नया बैच को लॉन्च किए थे, बट अब फीस बढ़ने वाली है क्योंकि आपको पता है नए वाले कुछ बच्चों को हमने ऑफर दिया था तो वो खत्म अब होने वाला है। तो आज जो जुड़ जाएगा उसको वही प्राइस दे देंगे जो कि कल था। सुनो, वीडियो को आप समझा कीजिए कि इसमें क्या है। कट ऑफ भी मैंने बताया, आंसर की भी बताया और रिजल्ट भी बताया। इससे रिलेटेड आपको कोई और डाउट्स है या आपको क्या लगता है कि नहीं सर इसी दिन तक आना चाहिए, तो आप हमारे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करेंगे। वीडियो कैसा लगा और बिहार में सरकारी कॉलेज के लिए तैयार होना, कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए ऑल the very best है।